हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Motorola Edge 30 Fusion Android वाइल फोन में आप जो है Power On Sound सैटिंग को आप Disable कैसे कर सकते हैं यानि कि Off कैसे कर सकते हैं और ये Power On Sound सैटिंग जो है Disable करने के बाद ये सैटिंग कैसे काम करती है आज कि इस वीडियो में आपको डिटेल में जनकारी देने वाला हूं तो चलीए का पर इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पर आपको अपने वाइल फोन में सैटिंग पेज ओपन करना है तीक है power on sound के इस option के ठीक सामने आपको ये button दे रखा है इस button को आपको select करना है तो ये black color में button off हो जाएगा यानि कि आपकी power on sound setting जो है इस तरीके से disable हो जाएगी ठीक है अब ये power on sound setting जो है disable होने के बाद ये setting कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ तो जब भी आप अपने mobile phone को switch off करेंगे यानि कि power off करेंगे अपने phone का फिर इसके बाद आप अपने phone का switch on करेंगे यानि कि power on करेंगे आप अपने mobile phone का तो आपका mobile phone sound create नहीं करेगा ये setting disable करने से पहले आपका mobile phone sound create करता था ये setting disable करने से पहले लेकिन अब आपने इस setting को जो है disable कर दिया है तो अब आपका mobile phone जो कोई भी sound create नहीं करेगा जब आप power on करेंगे अपने mobile phone का ठीक है तो यह setting जो है disable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी अब अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का यानि की power on sound setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके mobile phone में आपको करना है mobile का setting page open करना है setting page में आपको सबसे ओपर यह search setting का option दिखाई देता है search setting पर आपको select करना है अब आपको search bar में यहाँ पर type करना है power on sound ठीक है जो setting का name है वो आपको पूरा type कर देना है तो आपको नीचे की side में इस तरीके से power on sound का यह option show हो जाएगा ठीक है जब यह option show हो जाएगा तो इससे select करना है इससे होता क्या है कि आपका mobile phone जो है आपको directly इस setting page में आपको लेकर आजाता है और इस setting को highlight करता है तो यह मैंना आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में